जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with sumit jain YouTube channel और दोस्तों ऐप में। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो सेल्फ स्टडी क्लासेस इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से सेल्फ स्टडी क्लासेस आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये सेल्फ स्टडी क्लासेस, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे। जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। तो दोस्तों सभी लोग वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर भी अपने मित्रों तक जरूर करना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। और दोस्तों अगर अभी तक आपने सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया तो सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड करें, ठीक है। आज आपको बताना है प्रेमचंद जी का अपूर्ण उपन्यास कौन सा है। प्रेमचंद जी का अपूर्ण उपन्यास कौन सा है, ये चार विकल्प आपके सामने हैं। दोस्तों आज हम अपूर्ण अपूर्ण रचनाओं को पढ़ने वाले हैं, तो ये चार विकल्प में से आपको चयन करना है कि प्रेमचंद जी का अपूर्ण उपन्यास कौन सा है। ये दोस्तों पूरे के पूरे मंगलसूत्र, गोदान, कर्मभूमि और सेवा सदन, ये पूरे के पूरे उपन्यास किसके हैं? प्रेमचंद जी के हैं, ठीक है। अब प्रेमचंद जी ने दोस्तों एक उपन्यास उनका अपूर्ण माना जाता है और वो उपन्यास कौन सा है? मंगलसूत्र। बोले सर प्रेम में, प्रेम में मंगलसूत्र अधूरा रह गया, बोले सर बाकी तो सब हो गया प्रेम में, है ना। तो प्रेम में मंगलसूत्र अधूरा, तो प्रेमचंद का मंगलसूत्र अधूरा रह गया। जयशंकर प्रसाद का अपूर्ण उपन्यास कौन सा माना जाता है, ठीक है। इन्होंने दोस्तों जयशंकर प्रसाद की जब भी बात आती है तो इन्होंने तीन उपन्यास लिखे हैं। सबसे पहला इनका उपन्यास कंकाल, तितली और फिर इरावती। इरावती दोस्तों इनका ऐतिहासिक उपन्यास माना जाता है, ये भी आपको याद रख लेना। और आपको पता होगा कि जो इरावती है यही जयशंकर प्रसाद का अपूर्ण उपन्यास है, यानी कि इस प्रश्न का उत्तर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, ए नंबर, इरावती, ठीक है। ये आपका बिल्कुल सही है। अब दोस्तों यहां पर अपन देखते हैं अगला क्वेश्चन है, भूतनाथ किसका अपूर्ण उपन्यास है? भूतनाथ, बढ़िया प्रश्न है, है ना। और ये चार विकल्प आपके सामने दिए हैं दोस्तों।
और आपको उत्तर बताना है भूतनाथ किसका अपूर्ण उपन्यास है। ठीक है, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? देवकी नंदन खत्री। इन्होंने दोस्तों भूतनाथ उपन्यास लिखा और ये इनका अपूर्ण उपन्यास माना जाता है। कौन सा? अब अगर आपसे कभी भी पूछा जाएगा कि भूतनाथ किसका अपूर्ण उपन्यास है तो आप क्या बताओगे? देवकी नंदन खत्री का। इसको पूर्ण किसने किया? तो किसने किया? दुर्गा प्रसाद खत्री ने। दुर्गा प्रसाद खत्री ने इसको पूर्ण किया और दुर्गा प्रसाद खत्री इनके पुत्र थे, इन्होंने इस भूतनाथ उपन्यास को पूर्ण किया था। ठीक है, तो आपसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया था कि भूतनाथ किसका पूर्ण उपन्यास है, तब आपका उत्तर हो जाता है देवकी नंदन खत्री का। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इसी प्रकार से आप जुड़े रहें, वीडियो को लाइक जरूर करें। निराला के अपूर्ण उपन्यास कौन सा है? निराला का अपूर्ण उपन्यास कौन सा है, जल्दी से बताओ। काले कारनामे, चमेली या फिर इंदुलेखा या उपरोक्त सभी। निराला जी के बारे में आपको पता होगा दोस्तों, चार छायावाद के चार आधार स्तंभों में निराला का नाम भी दोस्तों आता है। ठीक है, इनकी छंद मुक्त रचना आपने पढ़ी होगी, जूही की कली, जूही की कली पढ़ी है। ठीक है, ये भी आपको याद रख लेना। इनके गुरु का नाम था दोस्तों महावीर प्रसाद द्विवेदी, निराला जी के। ठीक है, और निराला जी के जो अपूर्ण उपन्यास हैं, इनके काले कारनामे भी अपूर्ण हैं, है ना, चमेली भी अपूर्ण है और इंदुलेखा, इंदुलेखा ये भी इनका अपूर्ण उपन्यास माना जाता है। तो काले कारनामे इनका अपूर्ण उपन्यास है, चमेली इनका अपूर्ण उपन्यास है, इंदुलेखा इनका अपूर्ण उपन्यास है, यानी कि आपका उत्तर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। सारे के सारे ये तीनों काले कारनामे, चमेली और इंदुलेखा, ये निराला जी के अपूर्ण उपन्यास माने जाते हैं। ठीक है, इनको याद रखेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कंसवध ये किसकी अपूर्ण रचना है? कंसवध किसकी अपूर्ण काव्य रचना है, ये आपको बताना है। यहाँ पर चार विकल्प हैं और इसको आपको सही कर लेना है क्वेश्चन, है ना। ये दोस्तों आपको कई पुस्तकों में राधा कृष्ण दास मिल जाएगा, कई पुस्तकों में आपको अंबिका दत्त व्यास मिल जाएगा, लेकिन ये वास्तव में जो कंसवध है ये रचना दोस्तों अंबिका दत्त व्यास की अपूर्ण रचना है। किसकी है? अंबिका दत्त व्यास की। तो इस डाउट्स को आप अलग कर दीजिए, राधा कृष्ण दास की नहीं है, ये अंबिका दत्त व्यास की दोस्तों अपूर्ण रचना मानी जाती है। कौन सी? कंसवध। ठीक है, ये वीडियो मैंने सुधार के आपको दिया है, इसको दोस्तों आपको लिख लेना है, है ना, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। और इसी प्रकार से जुड़े रहें डाउट्स वाली क्लास में, अपूर्ण वाली रचनाओं में, ऐसी ही कई रचनाएं आप तक प्रेषित की जाएंगी। ठीक है, तो जिन भी साथियों को दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया, वो ऐप जरूर डाउनलोड करें। बढ़िया ऑफर चल रहा है हिंदी साहित्य के दोस्तों कोर्स में, आप हिंदी साहित्य के कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप tgt pgt एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, है ना, चाहे दोस्तों आप मास्टर कैडर की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप जूनियर टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप इनके लिए जल्दी से कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, सेल्फ स्टडी क्लासेस से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। ऐसी बहुत सारी डाउट्स वाली कक्षाएं और जो भी इंपॉर्टेंट कक्षाएं वो आपकी दोस्तों लाते रहते हैं। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं, तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो सेल्फ स्टडी क्लासेस इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से सेल्फ स्टडी क्लासेस आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये सेल्फ स्टडी क्लासेस, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे।